नमस्कार दोस्तों, R K Yojana यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। पेंशन से जुड़ा हुआ एक और नया ताज़ा अपडेट लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी के सामने लेकर हाजिर हो गए हैं। पेंशन धारकों के लिए आज की यह एक बड़ी खबर है। फरवरी माह 2024 से बिना आवेदन के तीन हज़ार रुपये तीन हज़ार रुपये पेंशन सरकार दे रही है। केवल और केवल इन पेंशन धारकों को यह लाभ मिलेगा। यदि आप भी सरकार से किसी भी एक पेंशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आपकी पेंशन बनी हुई है, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि कौन से वे व्यक्ति हैं, पेंशनर्स हैं, जिनको सरकार तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये बिना आवेदन के ही पेंशन राशि देने जा रही है, वह भी फरवरी माह 2024 से। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। सामाजिक न्याय अधिकारिता, अनुसूचित जातियों एवं पिछड़े वर्ग कल्याण तथा अंत्योदय विभाग ने कुल 12,270 विधवा और 2,586 अविवाहितों यानी कि जिनकी शादी नहीं हुई है उनको चिन्हित कर लिया गया है। प्रथम चरण में नवंबर 2023 तक कुल 507 विधवा लाभार्थियों की पहचान की गई थी। सभी औपचारिकताएं पूरी करने के बाद पहले चरण में चयनित विधवा और अविवाहितों को दिसंबर 2023 की पेंशन के भुगतान की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। इन सभी को जल्द भुगतान दे दिया जाएगा, इनको लाभ जल्द ही मिलेगा। यदि हम बात करें दूसरे चरण की, तो दूसरे चरण में अब तक चिन्हित कुल 12,270 विधवा महिलाएं तथा 2,586 अविवाहितों को जनवरी 2024 की पेंशन फरवरी में दी जाएगी। यानी कि जो january mahine ki pension है वह अभी नहीं मिली, उनको फरवरी महीने में ये पेंशन मिलना प्रारंभ होगी। विधवाओं को देखिए, विधवाओं की श्रेणी में 3 लाख रुपए तक की सालाना आय वाले 40 वर्ष से अधिक आयु के व्यक्ति पात्र होंगे, उन्हीं को ही पात्र माना जाएगा। इसी तरह अविवाहित व्यक्तियों के मामले में वार्षिक आय 1,80,000 रुपये से कम होनी चाहिए और आयु 45 वर्ष से अधिक हो।
यह वित्तीय सहायता सीधे लाभपात्रों के खाते में ट्रांसफर की जाएगी। विधवा और अविवाहितों की आयु 60 वर्ष होने के बाद उन्हें वृद्धावस्था सम्मान भत्ता दिया जाएगा। यानी कि जब 60 वर्ष हो जाएंगे तो उनको जो pension मिलेगी वह वृद्धावस्था सम्मान भत्ता होगी, जिसका आपको आवेदन नहीं करना होगा। बिना आवेदन के ही आपको तीन तीन हजार रुपये pension मिलना प्रारंभ हो जाएगी। अब जिनकी देखिए साठ वर्ष की आयु हो गई है और उनको अब वृद्धावस्था pension भत्ता का लाभ दिया जाएगा, उनके बैंक खाते में तीन तीन हजार रुपये pension सरकार वर्ष 2023 से देना प्रारंभ, माफ कीजिएगा, वर्ष 2024 से देना प्रारंभ कर रही है, जो कि एक जनवरी 2024 से सरकार ने प्रारंभ कर दी थी। अब जो जनवरी महीने की जो pension है वह तीन तीन हजार रुपये सरकार फरवरी महीने में उनको दी जाएगी। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने विधवाओं और अविवाहितों को मकर संक्रांति पर यानी कि एक जनवरी 2024 से तीन हजार रुपये तीन हजार रुपये प्रति माह pension देने की घोषणा की। अब जो देखिए january mahine ki pension है तीन तीन हजार रुपये, वह आपको फरवरी महीने में मिलेगी, जिसका आपको आवेदन करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। आप सीधे सीधे ये भी समझ सकते हैं, जो साठ वर्ष के हो गए हैं तो उनको बिना आवेदन के ही वृद्धावस्था pension योजना के अंतर्गत तीन तीन हजार रुपये pension मिलना सरकार की तरफ से प्रारंभ हो रही है, वह भी एक जनवरी 2024 से। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।